हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको अपने नए प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा, जिसके थ्रू आप अपने इम्पोर्टेंट फाइल्स, अपनी पीडीएफ, इमेजेस, वीडियोस को किस तरीके से सेव कर सकते हैं और कितनी आसानी के साथ ये सब होगा। आज मैं इस वीडियो में ये सब आपको बताऊंगा। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ अपना नया सॉफ्टवेयर जिसका नाम है डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम। ये किस तरीके से काम करेगा ये सब हम अब आने वाले वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। आइए चलते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको इसकी शीटें क्लियर कर दूं, किस तरीके से कहाँ पे हमें क्या कुछ यहाँ पे डालना होगा, जिसके बाद ये अच्छे से काम करेगा। तो सबसे पहले हम अपने लॉगिन्स बनाएंगे, जिसके थ्रू, जिन नेम्स एंड पासवर्ड्स के थ्रू हम इसमें लॉगिन कर पाएंगे। और इसके साथ देखिए, जैसे कि यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा वीडियो में कि यहाँ पे एक्सेस भी है कि लाइक अगर कोई अगर कोई अपने एक किसी आईडी से अगर लॉगिन करते हैं तो हम उनको एक्सेस दे सकते हैं कि वो अगर हम एक्सेस टू ऑल दे देते हैं तो वो किसी के भी आईडी से की गई एंट्रीज को देख पाएंगे, एक्सेस कर पाएंगे। और हम इसको रेस्ट्रिक्ट भी कर सकते हैं कि अगर कोई उसको अगर हम एक्सेस देते हैं सिंगल का, तो वो सिर्फ अपने आईडी के थ्रू की गई एंट्रीज को ही वहाँ पे देख पाएंगे, एक्सेस कर पाएंगे। बट अगर हम एक्सेस टू ऑल कर देते हैं, ऑल जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो वो किसी की भी की गई, किसी के भी द्वारा की गई एंट्री को वहाँ पे देख पाएंगे। तो ये इस तरीके से काम करेगा। यहाँ पे आप अपना कंपनी का इमेज डाल सकते हैं, कंपनी का इमेज का यूआरएल डाल सकते हैं, देन यहाँ पे कंपनीज का नेम डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको फोल्डर आईडी डालना होगा जो कि आपकी गूगल ड्राइव का होगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरी गूगल ड्राइव है। आपको किसी जिस भी फोल्डर में ये सारी चीज़ें आपको सेव करानी है, आप वहाँ पे उस फोल्डर को सेलेक्ट करेंगे, गेट लिंक करेंगे और यहाँ पे देखिए आपका लिंक आ जाएगा। और इस लिंक को आपको मेक श्योर करना है कि ये हमेशा एनीवन विद द लिंक होना चाहिए। देन आपको ये कॉपी करना है और वहाँ पे जाके पेस्ट कर देना है, जैसे कि यहाँ पे हुआ हुआ है। तो यहाँ पे मैंने अपने फोल्डर का आईडी डाला हुआ है, देन कंपनी का एड्रेस, देन हमारा जो वेब का यूआरएल है वो मैंने यहाँ पे डाला हुआ है। तो पहली सब शीट है लॉगिन के नाम से, जिसको इस तरीके से है। देन इसमें फोल्डर्स हैं, जो भी हम फोल्डर्स बनाएंगे वो यहाँ पे आके उनकी इंफॉर्मेशन सेव हो जाएगी। यहाँ पे तीसरी शीट है फाइल्स की, जो जो भी हम फाइल्स अपलोड करेंगे वो सारी की सारी उनकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आके सेव हो जाएगी। देन हमारी फोर्थ सब शीट है कंटेंट्स की, कि जब भी हम कोई शीट को भेजना चाहते हैं WhatsApp पे किसी को भी, तो ये मैसेज हम यहाँ, हमने यहाँ पे तैयार किया हुआ है। यहाँ पे अपना अकाउंट का यूज़र नेम, पासवर्ड और एपीआई, जैसा कि आप जानते ही हैं, और ये कंटेंट मैंने तैयार किया हुआ है। अगर मैं WhatsApp भेजता हूँ तो इस तरीके से जाएगा, डियर नेम चला जाएगा और WhatsApp message for testing and documents are below, इसको मैं कस्टमाइज भी कर सकता हूँ। देन ईमेल भी हम इसके थ्रू भेज सकते हैं और ईमेल्स के लिए हमने इस तरीके से यहाँ पे कंटेंट सेट किया हुआ है, like email content, then the subject of the mail, then ये ईमेल की बॉडी है कि dear name, then WhatsApp messages for testing and documents are below. और ये भी फुली कस्टमाइज है, आप इसको जैसे मर्जी भी इसको एडिट कर सकते हैं। लास्ट शीट है हमारी नेम्स की। ये शीट है जहाँ जिनको हमें मैसेज भेजना है उनको हमें यहाँ पे ऐड करना होगा। हम उनको एक बार यहाँ पे ऐड कर लेंगे और हम उनको आसानी से अपने वेब यूआरएल के थ्रू इनको हम एक्सेस कर पाएंगे ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे आप सबसे पहले उनका कॉन्टैक्ट नेम डालेंगे, देन उनका phone number and email ID. तो ये दो चीज़ें मैंडेटरी हैं, phone number and email ID and also the name, contact name जिनको आप भेजना चाहते हैं। तो इस तरीके से हमारी ये शीट को हमें रेडी है। ये मैं, मैं आपको ये शीट भी प्रोवाइड कराऊंगा और ये जो हमारा वेब यूआरएल है वो भी आपको मिलेगा और बाकी चीज़ें किस तरीके से होंगी वो मैं आगे बताता हूँ। तो आइए चलते हैं, लॉगिन करते हैं। मैं अभी अपने, अपने लॉगिन से लॉगिन कर लेता हूँ। इसमें ये हमारा यूआरएल है, ये मैंने ओपन कर लिया है। मैं अपनी आईडी से लॉगिन कर लेता हूँ। ये मैंने लॉगिन किया है, ये मेरा अब इसमें लॉगिन हो चुका है। तो देखिए ये हमारी फर्स्ट होम स्क्रीन है। हम जाएंगे डॉक्यूमेंट कीप में और यहाँ पे मुझे अंदर ये ऑप्शंस मिल चुके हैं। अब देखिए ये किस तरीके से होगा। सबसे पहले हम ऐड डॉक्यूमेंट्स में चलेंगे। हम डायरेक्टली फोल्डर भी ऐड कर सकते हैं इसमें और हम ऐड डॉक्यूमेंट भी कर सकते हैं। चलिए हम ऐड डॉक्यूमेंट पे चलते हैं। मैं यहाँ पे एक फोल्डर बना देता हूँ, फोल्डर के नाम से ही बना देता हूँ मैं इसको। और जैसे ही मैंने इसको सेलेक्ट किया मैं उसी विंडो पे आ गया हूँ जो कि यहाँ से आ जाती। तो मैं अभी यहाँ से वापस जाता हूँ और यहाँ पे फोल्डर बना देता हूँ। ऐड फोल्डर किया मैंने, मेरा फोल्डर अब ऐड हो चुका है। अब देखिए मैं जैसे ही यहाँ पे वापस आया मुझे मेरा पहले से बना हुआ फोल्डर यहाँ पे शो हो गया। अगर मैं कोई दूसरा फोल्डर बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे आके दूसरे फोल्डर का नाम रखूंगा और ये अब मेरे से वापस पूछ रहा है ऐड फोल्डर, तो मैं इसको भी ऐड कर देता हूँ। तो ये दो फोल्डर मैंने अब अभी आपको बना के दिखाए। अब देखिए यहाँ पे मुझे ये फिर ऑप्शन दे रहा है फोल्डर्स के। अभी मैं प्रीवियसली जो मैंने फोल्डर्स बनाए थे उनमें से एक को चूज कर लिया है। यहाँ पे मैं अपनी फाइल का जो भी नाम देना चाहूँ वो मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ। ये मैंने नाम दिया और मैं अपनी फाइल चूज करूँगा जो कि मेरे डेस्कटॉप पे सेव है।
ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने फ़ाइल यहाँ पे चूज़ की और मैंने रिमार्क्स डाल दिया। ये मैंने यहाँ पे रिमार्क्स डाल के ऐड न्यू डॉक्यूमेंट किया। और अब आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि जैसे ये ऐड हो गया, देखिए मेरे दोनों फोल्डर्स मुझे यहाँ नीचे शो हो गए और अभी मैंने फोल्डर में यहाँ पे इमेज सेट की थी, इमेज सेव की थी, वो मुझे यहाँ पे इस तरीके से शो हो गई। अगर मैं चाहूँ तो मैं इसको दूसरे फोल्डर में भी मूव कर सकता हूँ, लाइक दिस। यहाँ पे फोल्डर है, अगर मैं इसे चाहूँ कि फोल्डर वन में मैं इसको मूव कर दूँ तो मैं इसको इस तरीके से फोल्डर वन में मूव भी कर सकता हूँ। ये ऑप्शन भी हमने यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ है। अब देखिए वही इमेज मेरी फोल्डर वन में यहाँ पे आके मूव हो गई और मेरा पहले वाला फोल्डर एम्प्टी हो गया। तो इस तरीके से ही यहाँ पे हम मल्टीपल इमेजेस, मल्टीपल डॉक्यूमेंट, अपनी जितनी भी इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं, पीडीएफ्स हैं, स्प्रेडशीट्स हैं, हम कुछ भी वीडियो इंक्लूडिंग वीडियोस कुछ भी हम यहाँ पे अपना सेव कर सकते हैं और उनको मैनेज कर सकते हैं। अब देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे अभी फोल्डर वन में आपको सेव करके दिखाया, तो यहाँ पे अब मैं इसको अगर अपना यहाँ पे जाऊँगा, मैसेज बटन पे जाऊँगा, यहाँ से तो मैं फोल्डर मूव कर सकता हूँ और चीज़ों को इन्फॉर्मेशन अपडेट कर सकता हूँ। बट अगर मैं यहाँ पे इस मैसेज पे जाके मैंने क्लिक किया, मैसेज आइकन पे जाके, और अगर मैं अब इसको WhatsApp पे भेजना चाहता हूँ तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको शीट पे दिखाया था कि मैंने यहाँ पे नेम्स में ये ऐड किए हुए थे, नेम्स एंड मोबाइल नंबर्स, तो यही मेरे को यहाँ पे आके अब शो हो जाएंगे कि like the name of the जिनको मैं भेजना चाहता हूँ उनका नाम, उनका मोबाइल नंबर। देखिए मुझे ऑलरेडी सेलेक्टेड दिख गया, मुझे कुछ करना नहीं पड़ा यहाँ पे। और अब मैं यहाँ पे फोल्डर सेलेक्ट करूँगा कि किस फोल्डर से मुझे फाइलें भेजनी है। तो मेरी फाइल थी फोल्डर वन में, फोल्डर वन इमेज करके, तो ये मैंने यहाँ पे इसको चेक मार्क किया और यहाँ पे अगर मैं इसको सेंड कर दूंगा तो मुझे मेरा मैसेज मेरे WhatsApp पे रिसीव हो जाएगा। ये देखिए ये यहाँ पे मेरा मैसेज जा चुका है। और मैं आपको अगर अपना WhatsApp दिखाऊँ यहाँ पे, तो ये देखिए ये मेरे पास मैसेज भी आ चुका है यहाँ पे। ये मैसेज देखिए मैं आपको क्लिक करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये मैसेज मुझे, मेरी इमेज आ गई जो मैंने इमेज सेलेक्ट की थी, और मुझे मैसेज का ये WhatsApp मैसेज भी आ गया है जो कि वहाँ पे सेलेक्ट मैंने किया हुआ था। तो इस तरीके से ये काम करेगा। इसी सेम तरीके से अगर हम चाहते हैं कि हम ईमेल पे किसी के साथ इन चीज़ों को शेयर करें, तो देखिए हमें वापस इस मैसेज आइकन पे जाना होगा और इस बार हम सेलेक्ट करेंगे सेंड ईमेल। सेंड ईमेल पे मैं जाऊंगा, यहाँ पे नेम सेलेक्ट करूंगा और ये देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी ऑटोमेटिकली पिक हो जाएगी। If we want to include some kind of CCC person also, we want to do CC also, तो हम उनका यहाँ पे आईडी टाइप कर सकते हैं। और यहाँ पे नीचे आएंगे, हमें फोल्डर फिर से सेलेक्ट करना होगा, फोल्डर की इमेज सेलेक्ट करनी होगी और ये मैसेज मेरा है, हम इसको यहाँ पे भी एडिट कर सकते हैं इफ यू वांट टू. और मैं अब यहाँ पे वापस आके सेंड मैसेज यहाँ पे कर दूंगा।
ये देखिए, ये मेरी ईमेल भी शूट हो गई है। मैं आपको अपनी ईमेल पे लेके चलता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे मेरी ये ईमेल भी आ गई है विद द डॉक्यूमेंट्स और ये देखिए, ये इस तरीके से शो होगा। यहाँ पे पूरा मेरा मैसेज आ जाएगा जो कि मैंने टेक्स्ट किया था, फ़ाइल का लिंक आ जाएगा और अटैचमेंट के तौर पे देखिए इस तरीके से अटैच होकर मेरा लिंक मुझे शो भी हो गया यहाँ पे। तो इंस्टेंटली देखिए कितनी आसानी के साथ ये चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं और इसी तरीके से बाकी की चीज़ें भी हम कर पाएँगे। लाइक अभी तो मैंने दो फोल्डर बनाए हैं अपनी आईडी से, मैं आपको किसी और की आईडी से बना के दिखाता हूँ अभी और फिर देखते हैं कि एक्सेस वाला जो मैंने आपके साथ पॉइंट्स बताया था कि अगर हम यहाँ पे लॉगिन में आके, लॉगिन वाली शीट में आके अगर हम यहाँ पे एक्सेस टू ऑल कर देते हैं तो देखिएगा कि अगर सेम हमारा वेब फॉर्म है, वेब यूआरएल है, तो भी हम किस तरीके से एक्सेस को हम बाइफिकेट कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं as per our requirement, as per our need. तो वो चीज़ भी मैं देखिए आपको बताता हूँ। अभी मैं अभी यहाँ से अपना लॉग आउट कर देता हूँ। ये देखिए ये लॉग आउट हो गया है। अब मैं डिफरेंट आईडी आईडी से लॉगिन करता हूँ। मेरा लॉगिन हो गया है। अभी मैं यहाँ पे वापस से चलता हूँ और देखिए अब मैं इस आईडी से, ये मैंने अभी मैं आपको दिखा देता हूँ वापस से। अब मैंने इस आईडी से लॉगिन किया है जिनके पास सारा एक्सेस है। तो अब मैं इसके थ्रू अगर ऐड डॉक्यूमेंट करना चाहूँ तो देखिए ये मैंने फोल्डर का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा जो मुझे ऑलरेडी जो प्रीवियस कैंडिडेट के लॉगिन से जो मुझे फोल्डर्स जो बनाए थे, जो मैंने अपनी आईडी से बनाए थे, वो भी शो हो रहे हैं। और अगर मैं चाहूँ कोई नया फोल्डर बनाना, like folder two, file name इसने वापस से पूछा, फोल्डर नेम ऐड कर देंगे हम इसको, ये हमने ऐड कर दिया है। Then again folder two, file name हम डाल देंगे यहाँ पे एज पर आवर चॉइस। तो अभी हम डाल देते हैं इमेज हंड्रेड। हम फाइल चूज करेंगे जो कि हमारे डेस्कटॉप पे सेव होगी। देन रिमार्क्स में हम डाल देंगे, हमने यहाँ पे इसको ऐड कर दिया है। ये मेरी इमेज ऐड हो गई है। अब अगर इसको भी मैं भेजना चाहता हूँ तो मैं आराम से अपना फोल्डर टू सेलेक्ट करूँगा, ये इमेज मेरी यहाँ पे शो हो जाएगी। वापस से मैं यहाँ पे आऊँगा, मुझे सारे नेम शो हो जाएँगे जो मैंने ऐड किए हुए हैं शीट में। मैं किसी का भी नाम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ और उसी तरीके से मैं यहाँ पे WhatsApp अगर चूज़ करूँ तो, तो भी और सेंड ईमेल करूँ तो भी हम दोनों एक साथ ये फीचर भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि send WhatsApp on and on the same time we can send the email also. And then again we need to select a name, हम नाम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे नंबर सेलेक्ट करेंगे, सीसी में अपने आप ही इंफॉर्मेशन पिक हो जाएगी जो भी हम नाम सेलेक्ट करेंगे उस हिसाब से। और अब हम यहाँ पे फोल्डर सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे हमें लिंक शो हो जाएगा और हम अब इनको सेंड मैसेज कर देंगे तो ईमेल भी आ जाएगा और WhatsApp भी आ जाएगा इंस्टेंटली। अब देखिए मैं आपको अपना WhatsApp दिखा देता हूँ। ये देखिए वापस से ये लिंक आ गया और ये इमेज आ गई है यहाँ पे। तो इस तरीके से, और अगर मैं आपको अपनी ईमेल आईडी शो करूँ तो ये देखिए ये वापस से एक मेल रिसीव हो गई है, इमेज हंड्रेड जिसका था। देखिए इमेज का नाम इमेज हंड्रेड जो मैंने अभी अभी किया है, उसका लिंक भी आ गया, मेल भी आ गई है। तो इंस्टेंटली ये चीज़ें हो जाती हैं इसके थ्रू। तो अब मैं आपको वो बता देता हूँ एक्सेस का जो हम मैंने आपको बताया था। मैं पहले इस आईडी से लॉग आउट कर देता हूँ और अब मैं चलूँगा इस आईडी पे जिनके पास सिर्फ सिंगल का एक्सेस था। अब मैं इस आईडी से लॉगिन करता हूँ यहाँ पे। ये मैंने अब उस आईडी से लॉगिन कर लिया है डिफरेंट आईडी से जिनके पास सिंगल का एक्सेस था। डॉक्यूमेंट कीप में चलते हैं और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो मैंने अपनी अपनी ही आईडी से जो लॉगिन बनाए थे सिर्फ मुझे वो ही शो हो रहे हैं, और जो डिफरेंट आईडी से यानी कि जो मैंने इस आईडी से जो अपने लॉगिन बनाए थे, जो इस लॉगिन से सॉरी मैंने जो इस लॉगिन से जो फोल्डर बनाया था जिस जिनके पास ऑल का एक्सेस है, उनका एक्सेस मुझे नहीं शो होगा क्योंकि मैंने अपने आप को सिंगल का एक्सेस दिया हुआ है। तो इस तरीके से ये काम करेगा। अगर मैं यहाँ पे फोल्डर टू लिख के सर्च भी करूँगा तो भी वो मुझे यहाँ पे शो नहीं करेगा। तो इस तरीके से ये काम करेगा। इस शीट पे आके मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, जो भी मैंने फोल्डर बनाए थे उनकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आके मुझे फोल्डर्स की सब शीट में मुझे यहाँ पे शो हो गई है। ये folder, folder, folder and folder one was made by Sunny and folder two was made by this this name. Then जो फाइल्स मैंने अपलोड की थी, मैंने अभी तक दो ही फाइल्स अपलोड की हैं इन दो फोल्डर्स में, और उनका यूआरएल भी यहाँ पे आ गया है with the remarks and each and everything. Folder ID आ गई हैं और जिस यूज़र नेम से ये हुआ था उस उनका यूज़र नेम यहाँ पे डॉक्यूमेंट हो गया है। तो इस तरीके से ये सारा था। अब मैं आपको मोबाइल व्यू इसका शेयर करूंगा आपके साथ अपनी स्क्रीन पे। तो अगर मैं चाहता हूँ कि अगर आ, मैं चाहता हूँ कि ये सारी चीज़ें मेरे मोबाइल के थ्रू ही हो जाए, सिस्टम नहीं है मेरे पास, तो हम इसको मोबाइल के थ्रू भी कर सकते हैं। देखिए ये मैंने अपना मोबाइल का व्यू आपके स्क्रीन स्क्रीन पे शेयर किया हुआ है। तो ये अभी फ़िलहाल मैंने अपना लॉगिन किया हुआ है यहाँ पे। अभी मैं मोबाइल पे ये सब करके आपको थोड़ा शो करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे भी वही सेम तरीके से है। डॉक्यूमेंट कीप पे जाएंगे हम, पहला ऑप्शन मैंने चूज़ किया और ये देखिए ये मेरी आईडी से मैंने जितने भी फोल्डर्स बनाए थे वो फोल्डर्स मेरे यहाँ पे आके ऐड हो गए हैं। और अगर अब मैं चाहता हूँ कि मैं फोल्डर में जाके फोल्डर वाले ऑप्शन में आ, मैं डॉक्यूमेंट ऐड करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे आऊँगा, फोल्डर सेलेक्ट कर लूँगा, फाइल नेम यहाँ पे आ जाएगा, लाइक कुछ भी टेस्टिंग इमेज मैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल ले लेता हूँ। चूज़ करूँगा फाइल को, ये वाली इमेज चूज़ कर लेता हूँ फॉर एग्जांपल और रिमार्क्स डाल देता हूँ।
और मैं इसको ऐड कर देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए ये ऐड हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे ये ऐड हो गया है, मैंने ओके किया। अब अगर मैं इसको भेजना चाहता हूँ तो मैं फोल्डर में जाऊँगा। ये देखिए ये जो मैंने अभी इमेज किया था वो मेरे को यहाँ पे शो हो जाएगा। मैं यहाँ पे आऊँगा, WhatsApp पे क्लिक करूँगा, देन अगेन वो सारे ऑप्शंस मुझे यहाँ पे शो हो जाएंगे। ड्रॉप डाउन में ड्रॉप डाउन में लिया, जैसे ही मैं नाम सेलेक्ट करूँगा, मोबाइल नंबर और बाकी की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे सब इस तरीके से शो हो जाएगी। फोल्डर को सेलेक्ट करूँगा, मैंने फोल्डर सेलेक्ट किया और जो भी फाइल है उनको सेलेक्ट करूँगा। ये मेरी बॉडी है और अब मैं इसको सेंड मैसेज कर दूंगा तो वापस से WhatsApp भी आ जाएगा और ईमेल भी आ जाएगा। आइए मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से होगा मोबाइल पे ही। ये देखिए इस तरीके से WhatsApp पे मुझे ये शो हो गया। मैं इमेज पे क्लिक करूँगा तो ये मेरी इस तरीके से इमेज भी ओपन हो जाएगी। और आ, मैं अपनी ईमेल आईडी आपको शो करता हूँ। ये मैं अपनी ईमेल आईडी को रिफ्रेश करता हूँ एक बार और ये देखिए एक और नई ईमेल आ गई है मेरे पास और यहाँ पे क्लिक किया और इस तरीके से ये वापस से मुझे यहाँ पे शो हो गई है इमेज और यहाँ पे भी मुझे ये रिसीव हो चुकी है। तो इस तरीके से हमारा सॉफ्टवेयर काम करेगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी, इस प्रोडक्ट से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन है या डाउट्स हैं तो प्लीज़ हमें कांटेक्ट करिएगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारा channel. Thank you very much. Bye friends.